नई सुबा के इंडिपेंडिट लिविंग प्रोग्राम के किचन टिप्स के साथ मैं हूँ आशा एहमद आज हम आपको गोश्ट को सेफ करने का तरीका सिखाएंगे जब इदे कुर्मा करीब हो तो आप लोगों को ब्रेल में टैक्स तयार कर लेने चाहिए अगर प्लास्टिक या एकसरे पर आप टैक्स तयार करें तो यह बहुत अच्छी बात है और यह हमारे लिए बहुत यूस्फुल होगा इसके इलावा आपके पास सिप लॉक बैग होने चाहिए सिप लॉक बैग के साथ आपके पास बड़े शौपर होने चाहिए ताकि हम इसमें आराम से पैकिट्स को सेफ करें कुर्बानी होने के बाद आपके पास गोश्ट हो तो वो आप उसको प्लास्टिक या फिर चटाई पर फैला दें और पंखा चला दें इसके बाद आपने एक साफ कपड़ा लेकर इसको विनिगर में डुबोकर गोश्ट के बोटियों के उपर फैला देना है ताकि ये एंटि बैक्टिरियल हो और मुख्तलिफ कीड़े मकोणों से महफूज रहें जो गोश्ट आपको लंबी अड़से तक के लिए सेफ करना है इसको वाश करके इस ट्रेनर में रखकर इसका एकसेस वाटर जाया कर दें अब एक पतीले में तीन लेटर पानी लेकर इसमें हाफ कप विनिगर एड़ कर दें धुलेवे गोश्ट को अब इस विनिगर वाले पानी में डिप करके रखें तकरीबन पांच मिने डिप करने के बाद आप इसको निकाल कर किसी कपड़े या प्लास्टिक पर फैला दें और फैन अन कर दें बोटियों को खुश्क होने के बाद एक किलो या दो किलो के पैकेट्स बना कर आपने सेफ कर लेना है इसके बाद आपने बड़े शौपर में मुख्तलिफ पैकेट्स को रखकर उपर टैग कर देना है कि इसमें बिर्यानी का पैकेट है, या फिर कीमे का, या फिर कबाब का. इसी तरीके से आपने तमाम पैकेट्स तयार कर लेने हैं. यानि छोटे-छोटे पैकेट्स को आपने एक बड़े शॉपर में रखा और उपर इसको टैक कर दिया और फिर इसको फ्रीजर में फ्रीज कर लिया इसी तरह जब आप बकरे के गोश्ट को सेफ करना चाहते हैं तो आपने बकरे के गोश्ट को अच्छी तरह से आटा छड़िक कर थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है आटा इसके उपर ऐसा लगाएं कि गोश्ट के आगे पीछे अच्छी तरह से आटा चिपक जाए आदे गंटे भाद साफ पानी से गोश्ट को धोलीजिए और इसके बाद इसको स्ट्रेनर में रखके इसका एक्सेस वाटर खारिज कर दें अब एक पतीले को चूले पर दर्मियानी आज पर रख दें और ये गोश्ट इस पतीले में ट्रांस्वर कर दें दर्मियानी आज पर इसको इतना पकाएं चम्चा चलाते हुए कि इसका सारा एक्सेस वाटर एब्सॉर्ब हो जाए इसके बाद चूला बन करके इस गोश्ट को ठंडा करके इसके पैकेट्स सयार कर लें और फ्रीजर में फ्रीज कर लें इस तरह से बकरी के गोश्ट को आप धोकर फ्रीज करेंगे तो ये लंबे अड़से तक असली हालत में बरकरार रहेगा प्लस जब इसको आप कुप करेंगे तो इसमें से कोई हीक नहीं आएगी और आप इसको असारी से इंजोई कर सकते हैं अब तक के लिए इतना ही अगली टिप के साथ दुबारा हासिर होंगे तब तक के लिए अल्ला हाफिस